Hello friends, welcome to the Benazeerzaiqa. Friends, आज हम बहुत डिफरेंट सी चीज़ बनाने वाले हैं और वो आपकी बहुत सारी चीज़ों में यूज़ में आएगी। आज हम बना रहे हैं चिली ऑयल, जो कि बहुत ही टेस्टी होता है। इसके लिए हमें लेनी है गार्लिक और रेड चिली, ग्रीन चिली, जितनी भी स्पाइसेस चिली हो आपके पास, हरी मिर्च, लाल मिर्च, सब आप ले लें। और गार्लिक और हरी मिर्च, लाल मिर्च जो भी आप लेंगे उसको अच्छे से कर लेना है हमें चॉप, और चॉप बिल्कुल बारीक करना है, उनके सीड्स अच्छे से निकल आए और बहुत ही बारीक चॉप करके हमको रख लेना है। चॉप करने के बाद हमें कुछ इसमें चीज़ें मिलानी हैं और वो चीज़ें हैं जैसे कि आपके प्याज का सागा होता है जी, अनियन जो होती है अनियन का, तो उसको हमें बारीक काट के इसमें मिलाना है। और चाहे तो हरा धनिया मिला सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं उसे। तो थोड़ा सा हरा धनिया मिलाना है और हमें लेने हैं इसमें तिल, सफ़ेद तिल, दो चमचे सफ़ेद तिल को ऐड करना है। और इतनी देर में आप करने को रख दें तेल गरम, क्योंकि चिली ऑयल है तो ऑयल हमें इसके लिए गरम करना है, वो भी बहुत तेज़। अब हम मिलाएंगे इसमें दो ढक्कन सोया सॉस, क्योंकि सोया सॉस से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। चिली ऑयल कोरियन मैगी में यूज़ किया जाता है तो इसमें सोया सॉस ज़रूरी है। तो दो ढक्कन सोया सॉस मिलाएंगे और सोया सॉस मिलाने के बाद हमें इसमें मिलाना है नमक, क्योंकि नमक ज़रूरी है, ज़रूरी इसके बगैर तो मज़ा ही नहीं आएगा। तो अब मिला देना है हमें नमक और इसको मिला के सबसे आखिर में अब हमें ऐड करना है नमक मिलाने के बाद जो आपने ऑयल गर्म होने के लिए रखा था। गरम इतना करना है बहुत सारा, मतलब जैसे कि तेल ज़्यादा भी लेना है और ज़्यादा गर्म भी करना है। और अब हमें इसमें ऐड कर देना है ऑयल। ऑयल करेंगे ज़रा जब तो बड़ी अच्छी सी धांस और बड़ी अच्छी सी खुशबू आएगी, वो भी चिली चिली वाली। इस तो बस आप चाहें तो इसमें चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ये स्पाइसी होता है। और बस ऑयल मिलाने के बाद आपका तैयार हो जाएगा चिली ऑयल। इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं। आप काफ़ी ग्लास के जार जो होते हैं, शीशे के जार, उनमें आप स्टोर करके रखिए इसे। और मैगी में, कोरियन मैगी, पराठा और पूरी, जिसके ज़्यादा आप, और दाल चावल, वाह क्या मज़ा आ जाता है खा के। तो आप इसे स्टोर करके रखिए और इसको साथ में खाने के लीजिए, बहुत मज़ेदार होता है ये। और प्लीज़ ट्राई करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।